अगर आप बेरोजगार हैं और एक अच्छे से रोजगार की तलाश कर रहे हैं या फिर अच्छे से जॉब यहाँ पर आप फाइंड कर रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पर NCS portal आपके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर NCS portal में आपको कई सारी जॉब देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पर आपको सरकारी जॉब के साथ साथ प्राइवेट जॉब भी देखने को मिल जाएंगी और उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जॉब भी यहाँ से आप फाइंड कर सकते हैं। काफ़ी सारी जॉब यहाँ पर, काफ़ी सारी वैकेंसीज NCS portal पर अवेलेबल होती हैं। काफ़ी आसानी से अपनी योग्यता के अनुसार, अपनी एलिजिबिलिटी के अनुसार आप यहाँ पर जॉब फाइंड कर सकते हैं और डायरेक्टली यहाँ पर सिंगल क्लिक में आप किसी भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों उसके लिए आपको सबसे पहले NCS portal पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। National Career Service Portal पर आप किस तरह से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, किस तरह से यहाँ पर आप जॉब फाइंड कर सकते हैं अपनी पात्रता के अनुसार, अपनी एलिजिबिलिटी के अनुसार किस तरह यहाँ पर आप जॉब फाइंड करेंगे, किस तरह उसके लिए आप अप्लाई करेंगे, सारी चीजें आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको N C S dot G O V dot in की वेबसाइट पर आ जाना है। वेबसाइट का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, तो वहां पर क्लिक करके डायरेक्टली इस पेज पर आप आ सकते हैं। अब यहाँ पर आने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों अभी NCS portal में लगभग एक लाख तिरसठ हजार नौ सौ बानवे जो एक्टिव वैकेंसीज यहाँ पर अवेलेबल है, तो आप भी इनमें से किसी एक वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और एक अच्छा सा रोजगार यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। तो आज हम देखेंगे आप किस तरह इसके पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करेंगे, किस तरह यहाँ पर आप जॉब फाइंड करेंगे। तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको NCS portal पर रजिस्टर करना होगा। उसके लिए आप यहाँ जॉब सीकर के ऑप्शन पर जाएंगे और यहाँ पर जो सेकेंड ऑप्शन आपको मिल रहा है रजिस्टर, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको रजिस्टर एज के ऑप्शन में जॉब सीकर क्लिक रहने देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको यूआईडी टाइप में यहाँ पर ई श्रम का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आपके पास ई श्रम कार्ड नहीं है तो आप कोई और डॉक्यूमेंट के माध्यम से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पैन कार्ड, काफी सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आप अदर्स के ऑप्शन पर चले जाएंगे और यहाँ पर आपको इधर डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम ई श्रम कार्ड के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जो कि आपको ई श्रम कार्ड में देखने को मिल जाएगा, वो कार्ड नंबर यहाँ पर आपको डालना है और नीचे यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपको प्री फिल फ्रॉम ई श्रम का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा, तो वो ओटीपी यहाँ पर आपको डालकर ओटीपी वेरीफाई करना होगा। और अगर आपके पास ओटीपी नहीं आता है तो रिसेंड का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करके आप ओटीपी रिसेंड कर सकते हैं, जिसके बाद आपको वापस यहाँ पर ओटीपी भेज दिया जाएगा। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपकी डिटेल्स यहाँ पर देखिए ऑलरेडी सारी फिल है। कुछ डिटेल्स यहाँ पर आपको यहाँ पर अभी फिल करना होगा, जैसे कि यहाँ पर देखिए आपका नाम ऑलरेडी फिल है, आपका स्टेट यहाँ पर फिल है, आपका जेंडर फिल है, आपका डेट ऑफ बर्थ फिल है। बट यहाँ पर जैसे कि आपका डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर फिल नहीं है तो यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको अपना गार्जियन या फादर नेम यहाँ पर डालना होगा। उसके बाद हाईएस्ट एजुकेशन लेवल यहाँ पर आपको डालना है, कहाँ तक आपने पढ़ाई की हुई है, दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएशन, डिप्लोमा, जो भी आपने किया वहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे।
उसके बाद आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन में अगर आपने जैसे ग्रेजुएशन किया हुआ है तो ग्रेजुएशन में आपने कौन सा डिग्री यहाँ पर किया हुआ है उसका नाम यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। डिग्री सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर किस सब्जेक्ट से आपने वो कोर्स किया हुआ है उसका जो स्पेशलाइजेशन है वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर जिस यूनिवर्सिटी से आपने डिग्री कंप्लीट किया यूनिवर्सिटी या बोर्ड का नाम यहाँ पर आपको डाल देना।
उस
उसके साथ ही यहाँ पर आपको पासिंग ईयर डाल देना है, किस ईयर में अपना जो डिग्री या फिर अपना जो कोर्स है वो आपने कंप्लीट किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर मीडियम ऑफ एजुकेशन में आपको मीडियम डाल देना है। उसके बाद नेचर ऑफ कोर्स में आपको फुल टाइम या पार्ट टाइम अपने कोर्स किया वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर यहाँ पर ऑलरेडी फिल है। बस यहाँ पर आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना होगा। पासवर्ड क्रिएट करने के लिए आप यहाँ पर कुछ कैपिटल लेटर, कुछ स्मॉल लेटर्स और एक जीरो से नाइन तक का कोई भी डिजिट और एक स्पेशल कैरेक्टर यूज कर सकते हैं। इस तरह से आप एक पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर चूज your user name में आपको ये सेलेक्ट करना है कि अपना यूजर नेम आप क्या बनाना चाहते हैं, जैसे कि अपना ईमेल आईडी या फिर एनसीएस आईडी। तो जो भी आप यूजर नेम बनाना चाहते हैं वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हमने ईमेल आईडी बनाया हुआ है। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट स्टेटस में अगर आप यहाँ पर कुछ काम करते हैं तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। अदरवाइज अगर आप कोई भी काम नहीं करते, आप बेरोजगार हैं, तो यहाँ पर आप अनएम्प्लॉयड सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको देखिए की स्किल्स डालनी होगी, कम से कम पाँच की स्किल्स यहाँ पर आपको डालना है। जैसे कि मैं यहाँ पर डेटा एंट्री डालूंगा तो जैसे यहाँ पर ये मैं कीवर्ड टाइप करूंगा तो यहाँ पर देखिए लिस्ट ओपन होके आ रहा है। तो यहाँ से अपने कीवर्ड्स आप सेलेक्ट कर लेंगे या फिर इसे आप मैनुअली भी डाल सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर डेटा एंट्री डाला है तो डेटा एंट्री डालने के बाद आप यहाँ पर सेमी कॉलन लगाएंगे। उसके बाद अगला जो स्किल है आपका वो यहाँ पर आप डालेंगे, फिर सेमी कॉलन लगाएंगे। इसी तरीके से आपको लगभग पांच यहाँ पर इसकी स्किल्स मैंने एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर एक कुछ पांच स्किल्स यहाँ पर डाली हुई हैं, तो बिल्कुल इसी तरह से आपको भी यहाँ पर कम से कम पांच की स्किल्स डालनी होगी। उसके बाद नीचे ये पूछ रहा है क्या आप इंटरनेशनल जॉब में इंटरेस्टेड हैं, अगर इंटरेस्टेड हैं तो यस करेंगे, अदरवाइज नो पर टिक करके आगे बढ़ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर ऐड your occupation में अगर आप कोई काम करते हैं तो वो यहाँ पर आप डाल देंगे, अदरवाइज इसको भी आप स्किप कर देंगे। उसके बाद नीचे आपको जो कैप्चा दिखाया जा रहा है वो कैप्चा डालकर I agree to terms and condition में चेक बॉक्स पर आपको टिक करना है। उसके बाद सबमिट की बटन पर आप क्लिक कर देंगे। सबमिट करने के बाद आपका एनसीएस आईडी यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। बस यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी वेरीफाई कराना होगा। तो ईमेल आईडी वेरीफाई कराने के लिए आपके ईमेल आईडी में एक ओटीपी भेजा गया है, तो वो ओटीपी यहाँ पर आपको डालकर वेरीफाई के बटन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपका जो ईमेल आईडी है वो यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। ईमेल आईडी वेरीफाई होने के बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको लॉगिन करना पड़ेगा। तो लॉगिन करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करेंगे, जिसके बाद ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा लॉगिन पेज पर। अब यहाँ पर जो यूजर नेम आपने सेलेक्ट किया हुआ था, जैसे कि ईमेल आईडी सेलेक्ट किया था, तो यहाँ पर अपना ईमेल आईडी आप डालेंगे और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया हुआ था वो पासवर्ड यहाँ पर डालकर आप साइन इन के बटन पर क्लिक करें। यहाँ पर आप एनसीएस पोर्टल पर लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पर आपको देखिए काफी सारी अपॉर्चुनिटीज दिखाई जा रही हैं, काफी सारी वैकेंसीज यहाँ पर दिखाई जा रही हैं। हालांकि मैं यहाँ पर अभी आपको दिखाऊंगा आप किस तरह पर वैकेंसीज फाइंड करेंगे और उसके लिए अप्लाई करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर अपना प्रोफाइल हम कंप्लीट कर लेते हैं। प्रोफाइल कंप्लीट करने के लिए आप यहाँ पर ऊपर देखिए right hand side update profile का एक ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर अपडेट प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करके सबसे पहले आपको अपना जो प्रोफाइल है वो यहाँ पर कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक करने के बाद ये आपको आपकी प्रोफाइल पर ही डायरेक्ट कर देगा। अब यहाँ पर आपको देखिए सबसे पहले एक्सपीरियंस का सेक्शन मिल रहा है। तो यहाँ पर अगर आपको कोई कार्य अनुभव है, किस तरह का एक्सपीरियंस है, तो उसकी डिटेल्स यहाँ पर आपको डालना होगा, कितने एक्सपीरियंस है आपको, कितने वर्षों का एक्सपीरियंस है, वो सारी डिटेल्स यहाँ पर आप डालकर ऐड के बटन पर क्लिक करके और भी एक्सपीरियंस यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एजुकेशन और ट्रेनिंग्स यहाँ पर डाल देनी है। जैसे कि हमने अपना ग्रेजुएशन की डिटेल्स यहाँ पर डाली हुई, तो और भी डिटेल्स यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आ जाना है। तो यहाँ पर आपको कुछ डिटेल्स फिल करनी होगी, जैसे कि यहाँ पर देखिए आपका पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड नहीं है। उसके अलावा यहाँ पर नीचे आप स्क्रॉल कर कर आएंगे तो और भी डिटेल्स यहाँ पर आपको फिल करनी है, जैसे कि यहाँ पर आपको अपना मैरिटल स्टेटस फिल करना होगा। उसके अलावा यहाँ पर आपका रिलीजन, आपका धर्म यहाँ पर आपको सिलेक्ट, आपको अपनी कैटेगरी यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है, कौन सी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, S T, S C, O B C या फिर जनरल। तो ये सारी डिटेल्स यहाँ पर आपको फिल कर लेनी है। उसके अलावा यहाँ पर स्क्रॉल कर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक लैंग्वेज भी सिलेक्ट करनी होगी, जो आपकी प्राइमरी लैंग्वेज यानी कि जो आपकी प्राथमिक भाषा है उसका चयन यहाँ से आपको कर लेना, जिससे आपको वैकेंसी फाइंड करने में काफ़ी आसानी होगी। तो ये सारी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करना है। तो उसके लिए आप यहाँ सेलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके एक पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पर अपलोड कर देंगे। फोटो जब आपका अपलोड हो जाएगा तो यहाँ पर आप सेव के बटन पर क्लिक करेंगे। सेव करने के बाद आपका जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन का सेक्शन है वो यहाँ पर देखिए कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको कम्युनिकेशन पर चले जाना है, जहाँ पर आपको अपना कंप्लीट एड्रेस फिल करना होगा, अपना करंट एड्रेस और अपना जो परमानेंट एड्रेस है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। कंप्लीट एड्रेस यहाँ पर आपको फिल करना होगा, जैसे कि आपका स्टेट, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका पिन कोड, सारी डिटेल्स यहाँ पर आप फिल कर लेंगे। और अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है करंट एड्रेस की तरह तो यहाँ पर आप चेक बॉक्स पर टिक कर देंगे। उसके बाद सेव के बटन पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो कम्युनिकेशन वाला फील्ड है वो भी यहाँ पर कंप्लीटली फिल हो जाएगा। तो इस तरह से अपनी प्रोफाइल आप कंप्लीट कर, जैसे ही अपना प्रोफाइल यहाँ पर आप कंप्लीट कर लेते हैं तो यहाँ पर एनसीएस पोर्टल के माध्यम से आपका एक सीवी या फिर रिज्यूम यहाँ पर तैयार किया जाता है। तो उसको आप यहाँ पर से डाउनलोड भी कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना होगा। यहाँ पर देखिए लेफ्ट हैंड साइड आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा व्यू एंड डाउनलोड सीवी का। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, जिसके बाद अपना सीवी यहाँ से आप देख सकते हैं। साथ ही साथ उसको आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा, जहां पर एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा डाउनलोड प्रोफाइल। तो यहाँ पर डाउनलोड प्रोफाइल पर आप क्लिक करेंगे, जिसके बाद आपका जो रिज्यूम है इस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अलावा उसी के नीचे एक और ऑप्शन आपको मिल जाएगा एनसीएस रजिस्ट्रेशन कार्ड। तो इस पर क्लिक करके यहाँ पर आप एनसीएस का रजिस्ट्रेशन कार्ड या फिर आईडी कार्ड यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि एनसीएस पोर्टल के माध्यम से यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। तो इसको आप यहाँ से डाउनलोड या सेव करके रख सकते हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं आप किस तरह जॉब फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सर्च जॉब का एक आपको ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे।
इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का सर्च जॉब का एक टैब आ जाएगा। अब यहाँ पर आप कीवर्ड भी डाल सकते हैं, यानी कि किस तरह का जॉब यहाँ पर आप फाइंड करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर डेटा एंट्री की जॉब फाइंड करना चाहता हूँ तो यहाँ पर डेटा एंट्री टाइप कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पर आप मंथली कितना सैलरी यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कितना सैलरी वाला जॉब यहाँ पर आप करना चाहते हैं, तो वो सैलरी अमाउंट यहाँ पर आप डाल देंगे। उसके बाद नीचे आपको सर्च का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। सर्च करने के साथ ही यहाँ पर आपको बहुत सारी वैकेंसीज, काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज यहाँ पर आपको नीचे डिस्प्ले करेंगी। देखिए जैसे यहाँ पर 23 पेजेस में यहाँ पर काफ़ी सारी वैकेंसीज, काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो एक एक करके आप सारी डिटेल्स यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं और जो भी वैकेंसी आपको आपकी पात्रता के अनुसार सूटेबल लगती है उसके लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने के लिए आपको देखिए अप्लाई का जो बटन दिख रहा है, केवल यहाँ पर आपको अप्लाई के बटन पर क्लिक करना होगा और अप्लाई के बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने डिस्क्लेमर ओपन होगा, जहाँ पर आप देख सकते हैं आपका एजुकेशन, स्किल, एक्सपीरियंस और लोकेशन जैसी डिटेल्स जो हैं वो यहाँ पर मैच हो रही हैं या फिर मैच नहीं हो रही हैं। जैसे यहाँ पर देखिए हमारा जो एजुकेशन है वो यहाँ पर मैच हो रहा है, यहाँ पर जो स्किल है वो मिसमैच हो रही है, एक्सपीरियंस मैच हो रहा है और जो लोकेशन है वो मिसमैच हो रही है। इसका मतलब यहाँ पर ये जो जॉब है आपके लिए उतना सूटेबल। फिर भी अगर आपको लगता है कि आप ये जॉब कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए कंटिन्यू एंड अप्लाई का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इस जॉब के लिए आपने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया। यहाँ पर देखिए अप्लाई लिख के आ गया, मतलब यहाँ पर आपको इसको अप्लाई करने के लिए और दूसरा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, केवल सिंगल स्टेप में यहाँ पर आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप किस किस जॉब के लिए यहाँ पर आपने अप्लाई किया वो आप कैसे देखेंगे, तो यहाँ पर देखिए जॉब अप्लाइड का जो ऑप्शन इस पर आप क्लिक करेंगे तो जितनी भी जॉब के लिए यहाँ पर आपने अप्लाई किया हुआ है उन सभी का लिस्ट यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पर हमने केवल एक सिंगल जॉब के लिए अप्लाई किया हुआ है तो यहाँ पर उसकी डिटेल्स आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो। यहाँ पर जिस भी जॉब के लिए आपने अप्लाई किया हुआ है अगर उसके लिए आप एलिजिबल पाए जाते हैं तो यहाँ पर कंपनी के द्वारा आपसे कॉन्टैक्ट किया जाएगा। आपने जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पर डाला हुआ है उस पर आपको ईमेल या फिर एक नोटिफिकेशन कंपनी की ओर से भेजा जाएगा कि आप इस जॉब के लिए एलिजिबल हैं और आप इंटरव्यू या फिर रिटर्न एग्जाम या फिर जो भी उनकी फॉर्मेलिटीज होती हैं उसकी डिटेल्स आपको कंपनी के द्वारा आपके ईमेल या फिर आपके मोबाइल नंबर द्वारा आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों इस तरह आप एनसीएस पोर्टल पर अपनी अच्छी सी जॉब या फिर अच्छा सा रोजगार एनसीएस पोर्टल के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। तो इन्फॉर्मेशन अगर आपके काम आई हो तो ये इन्फॉर्मेशन अपने दोस्तों के साथ भी आप शेयर करें और कोई भी अगर आपके मन में सवाल है, कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। उसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां पर क्लिक करके आप मुझे इंस्टाग्राम पेज पर फॉलो कर सकते हैं और जो भी आपकी क्वेरी है वहां पर आप मुझसे पूछ सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो, वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और आप बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, इससे आने वाले सभी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सकें।